आज की क्लास में हम लोग संधि पढ़ेंगे। संधि और समास को हमें साथ में पढ़ना चाहिए था, लेकिन किसी कारणवश हमने थोड़ा सा समास के साथ संधि देखा था, तो अब हम लोग संधि को देखेंगे। संधि होता क्या है? तो देखिए, संधि जो है ना, संधि शब्द का अर्थ है मिलना। दो शब्दों में जब दो ध्वनियाँ यानी कि वर्ण आपस में एक दूसरे से मिलती है तो इस मिलने से उसमें विकार या परिवर्तन आ जाता है, उसे संधि कहते हैं। सरल शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि दो वर्णों के मेल से होने वाले परिवर्तन को संधि कहते हैं। अब फटाफट जो है ना, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि समास किसे कहते हैं। समास की क्लास मैंने इसे जस्ट पहले ली है, तो समास में क्या चीज़ मिलता है और संधि में क्या मिलता है, ये दोनों का एकदम से नॉलेज यानी कि ज्ञान होना चाहिए। अब देखते हैं संधि के भेद। संधि के भेद हैं, संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। अब ये ना एग्जामिनेशंस में, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में ये प्रायः ही आता है कि इसमें से कौन स्वर संधि है, कौन व्यंजन संधि है, कौन विसर्ग संधि है। बहुत तरह के एग्जाम्स हैं, चाहे वो हाई कोर्ट के एग्जाम्स हों, सिविल कोर्ट के एग्जाम्स हों, या फिर बीपीएससी किसी भी लेवल का हिंदी कंपलसरी एग्जाम्स लेती है या दरोगा वाला, सब में ये यहाँ से प्रश्न आता है। और बचपन में इसको सीखते हैं तो हमें जवानी में फिर दोबारा पढ़ना पड़ता है, तो भाई एक ही बार पढ़ो ना अच्छे से ढंग से। तो चलो हम लोग देखते हैं स्वर संधि को। स्वर संधि में क्या है, दो स्वरों के मिलन से शब्दों में जो परिवर्तन आता है उसे स्वर संधि कहते हैं। स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। पांचवा भेद अयादि संस्कृत भाषा में होता है। हिंदी में उन्हें पूर्ण शब्द माना जाता है, जैसे नयन, पवन, गायक, नायक आदि। ठीक है, अब देखते हैं स्वर संधि के भेद। स्वर संधि के भेद हम लोग देखें तो एक हम लोग देखते हैं दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यन संधि, अयादि संधि। ये सब जो है ना स्वर संधि के भेद हैं। यहाँ पे इस चार्ट को देखिए अच्छे से, ऐसे ढंग से देख लेते हैं, ठीक है ना। इसको देखने में क्या है, देखिए ये स्वर संधि के भेद हैं। कौन कौन से भेद हैं? दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यन संधि, अयादि संधि। तो इसको एकदम याद रख लेना है, ठीक है ना। इसको भूलने जैसा कुछ है ही नहीं, एकदम बहुत प्यारा सा ये दिख जा रहा है, ठीक है। तो अब ये रहेगा सदा के लिए, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी है तो हम लोग जो रिकॉर्ड कर रहे हैं ये हमेशा के लिए रहेगा। तो हम लोग आगे देखते हैं दीर्घ संधि के उदाहरण और नियम को हम लोग को पढ़ेंगे और समझेंगे। सबसे पहले तो गुण दीर्घ संधि है। दीर्घ संधि में हम लोग देखेंगे सबसे पहले तो अ प्लस अ क्या हो जाता है, आ हो जाता है, ठीक है। जिसे समय प्लस अनुकूल, तो अ प्लस अ, समय में अ मिला, यहाँ भी अ मिला, तो ये क्या हो गया, समयानुकूल।
लाभ प्लस अर्थ क्या हो गया? लाभार्थ। धन प्लस अभाव, धनाभाव। नियम प्लस अनुसार, ये क्या बन गया? नियमानुसार। अब देखिए, अ और आ मिलता है तो भी आ बन जाता है, जैसे पुस्तक प्लस आलय, क्या हो गया? पुस्तकालय। पुण्य प्लस आत्मा, अ और आ मिल गया, क्या बना? पुण्यात्मा। हिम प्लस आलय, क्या बन गया? हिमालय। दीप प्लस आलोक, क्या बन गया? दीपालोक। आ प्लस अ बराबर क्या हो गया? आ। विद्या जोड़ अभ्यास, क्या हो गया? विद्याभ्यास। सीमा जोड़ अंत, क्या हो गया? सीमांत। शिक्षा प्लस अर्थी, क्या हो गया? शिक्षार्थी। नीला प्लस अंबर, क्या बन गया? नीलांबर। अब देखो यहाँ पर क्या बनता है? आ प्लस आ क्या बन जाता है? आ। विद्या जोड़ आलय, क्या बन गया? विद्यालय। दया प्लस आनंद, क्या बन गया? दयानंद। सभा प्लस आरंभ, क्या हो गया? सभारंभ। दया प्लस आलू, क्या बन गया? दयालु। अब हम लोग फिर आगे देखते हैं। ई प्लस ई क्या बन गया? दीर्घई। हर्षई प्लस हर्षई क्या बन गया? दीर्घई। कवि प्लस इंद्र क्या बन गया? कविंद्र। रवि प्लस इंद्र क्या हुआ? रविंद्र। अभि प्लस इष्ट क्या हुआ? अभीष्ट। छवि प्लस इंद्र क्या बन गया? छविंद्र। ई और प्लस दीर्घई क्या बन गया? दीर्घई। मुनि प्लस ईश क्या बन गया? मुनीस। गिरी प्लस ईश क्या बन गया? गिरीश। कपि प्लस ईश हो गया कपीस। हरि प्लस ईश क्या हो गया? हरीश। दीर्घई प्लस हर्षई क्या बन गया? दीर्घई। योगी प्लस इंद्र क्या हो गया? योगिंद्र। मही प्लस इंद्र क्या हो गया? महेंद्र। सची प्लस इच्छा क्या हो गया? साक्षीक्षा। तपी प्लस इंद्र बन गया तपिंद्र। ई प्लस ई बराबर क्या हो गया? ई। दीर्घई। दीर्घई प्लस दीर्घई क्या हो गया? दीर्घई। रजनी प्लस ईश क्या हो गया? रजनीश। योगी प्लस ईश्वर क्या हो गया? योगीश्वर। नदी प्लस ईश बराबर क्या हो गया? नदीश। तपी प्लस ईश्वर क्या हो गया? तपीश्वर। आगे हम लोग देखते हैं।
आगे भी हम लोग देखते हैं, उ और उ दोनों को मिलाया तो क्या हो गया? उ। गुरु प्लस उपदेश गुरुपदेश, लघु प्लस उत्तर लघुत्तर, भानु प्लस उदय भानुदय, मधु प्लस उपवन मधुपवन। उ प्लस दीर्घ उ क्या हो गया? दीर्घ उ। सिंधु प्लस उर्मी सिंधुर्मी, भानु प्लस ऊर्जा भानुर्जा, लघु प्लस ऊर्जा लघुर्जा, लघु प्लस ऊर्मी क्या हो गया? लघुर्मी। उह प्लस उ क्या हो जाएगा? उह। स्वयंभू प्लस उदय क्या बन जाएगा? स्वयंभूदय। वधु प्लस उत्सव वधूत्सव, वधु प्लस उल्लास क्या हो गया? वधुल्लास। वधु प्लस उत्साह वधूत्साह। देखिए ये जो उ और उ है ना, इसको यूपी में और बिहार में और राजस्थान में तीनों में इसका उच्चारण क्या है थोड़ा भिन्न होता है, हल्का सा। तो मैं चूँकि सभी स्टेट्स में रहा हूँ तो मेरे उच्चारण थोड़े से भिन्न हो सकते हैं, लेकिन अगर किसी को समस्या है तो क्लासरूम में आके ज़रूर पूछना है, क्लासरूम में आके पूछना है, सभी चीज़ों को समझना है एकदम अच्छे तरीके से। अब ये देखिए उह प्लस उह, उह हो जाएगा भूह प्लस ऊर्जा भू ऊर्जा, भू प्लस उधर्व भूधर्व, सरजू प्लस उर्मी सरजूर्मी, वधु प्लस ऊर्जा वधूर्जा। आगे हम लोग देखते हैं इसको, ये है हमारी गुण संधि। जब अ आ से ई ई वर्ण मिलते हैं तो ए होता है, अ आ के बाद उ उह वर्ण हो तो दोनों मिलकर ओ हो जाते हैं, अ आ के बाद ड़ी होने पर दोनों का मिलन अर हो जाता है। दो वर्णों का मेल गुण संधि कहलाता है। नियम और उदाहरण पढ़िए और समझिए और संधि कीजिए, ठीक है। अ प्लस ई क्या हो जाएगा? ए। नर प्लस इंद्र नरेंद्र, गज प्लस इंद्र गजेंद्र, देव प्लस इंद्र देवेंद्र, खग प्लस इंद्र खगेंद्र। अ प्लस ई क्या हो जाएगा? ए। नर प्लस ईश हो जाएगा नरेश, खग प्लस ईश खगेश, गण प्लस ईश गणेश, धर्म प्लस इंद्र क्या हो जाएगा? धर्मेंद्र। आ प्लस ई क्या हो जाएगा? ए। आ प्लस ई क्या हो जाएगा? हर सही है, ए हो जाएगा। आ प्लस दीर्घ ई क्या हो जाएगा? ये भी ए ही होगा। राजा प्लस इंद्र राजेंद्र, यथा प्लस इष्ट क्या हो जाएगा? यथेष्ट। महा प्लस इंद्र महेंद्र, रामा प्लस इंद्र रमेंद्र, लंका प्लस ईश्वर लंकेश्वर, रमा प्लस ईश रमेश, महा प्लस ईश्वर महेश्वर, महा प्लस ईश महेश।
आगे हम लोग फिर देखते हैं, हमारा जो है ख देखते हैं। अ प्लस उ दोनों को जोड़ेंगे हो जाएगा ओ, अ प्लस दीर्घ उ ओ, आ प्लस उ ओ, आ प्लस दीर्घ उ को भी हो जाएगा ओ, सब क्या हो जाएगा ओ। बस इस चार्ट को देख लेना है और याद रखना है। पर प्लस उपदेश परोपदेश, पर प्लस उपकार परोपकार, सूर्य प्लस उदय सूर्योदय, अरुण प्लस उदय अरुणोदय, जल प्लस उर्मी जलोर्मी, सूर्य प्लस ऊर्जा सूर्योर्जा, सूर्य प्लस उष्मा सूर्योष्मा, नव प्लस उढ़ा नवोढ़ा, गंगा प्लस उदक गंगोदक, महा प्लस उत्सव महोत्सव, महा प्लस उदय महोदय, महा प्लस उदधि महोदधि, यमुना प्लस उर्मी यमुनोर्मी, महा प्लस ऊर्जा महोर्जा, महा प्लस उर्मी महोर्मी, सरिता प्लस उर्मी सरितोर्मी। अब देखिए अगला फिर हम लोग देखते हैं। अगला हमारा है अ प्लस री अर्, देव प्लस ऋषि देवर्षि, सप्त प्लस ऋषि सप्तर्षि, ब्रह्म प्लस ऋषि ब्रह्मर्षि, राज प्लस ऋषि राजर्षि, आ प्लस री अगर मिलता है होता है अर्र, वर्षा प्लस ऋतु वर्षा ऋतु, महा प्लस ऋषि महर्षि। अब हम लोग देखते हैं वृद्धि संधि को, ठीक है। वृद्धि संधि में क्या होता है कि जब अ या आ के बाद ए या ए हो तो दोनों वर्ण मिलकर ए हो जाते हैं तथा अ या अ आ के बाद ओ या औ होने पर औ हो जाता है। इन वर्णों के इस मिलन को वृद्धि संधि कहते हैं। निम्नलिखित नियम और उदाहरण को पढ़ के इसको समझना है। तो देखते हैं अ प्लस ए तो ए, अ प्लस ए ए, आ प्लस ए ए, आ प्लस ए ए। तो सर्वलोक प्लस एसन सर्वो सर्वलोकैसन, सर्व प्लस ऐक्य सर्वैक्य, तथा प्लस एव तथैव, विद्या प्लस ऐश्वर्य विद्यैश्वर्य, एक प्लस एक एकैक, मत प्लस ऐक्य मतैक्य, सदा प्लस एव सदैव, शिक्षा प्लस ऐश्वर्य शिक्षैश्वर्य। आगे हम लोग देखते हैं ख, इसी का पार्ट देखते हैं। अ प्लस ओ औ, आ प्लस ओ क्या हो जाएगा औ, अ प्लस औ औ, आ प्लस औ औ। इसको एग्जाम्पल से देखते हैं, एग्जाम्पल से समझेंगे। जैसे उचित प्लस ओजस्व क्या हो जाएगा उचितौजस्व, महा प्लस ओजस्व क्या हो जाएगा? महोजस्व। वन प्लस औषधि क्या होगा? वनौषधि। महा प्लस औदार्य क्या हो जाएगा? महोदार्य। परम प्लस ओजस्वी परमौजस्वी। महा प्लस ओजस्वी महौजस्वी। परम प्लस औषधि परमौषधि। महा प्लस औषधि महौषधि। अब देखते हैं यन संधि। यन संधि में क्या है कि जब पहले शब्द के अंत में ई, दीर्घ ई या उ, दीर्घ उ हो तो दूसरे शब्दों के आरंभ में भिन्न स्वर हो तो ई, दीर्घ ई का य, उ, उह का व हो जाता है और दूसरे शब्द के पहले स्वर का योग य और व के साथ हो जाता है। वर्णों के इस मिलन को यन संधि कहते हैं। नियम और उदाहरण पढ़िए, समझिए और संधि को कीजिए। तो हम लोग देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब क्या है, ई प्लस अ य हो जाएगा, ई प्लस आ या हो जाएगा, ई प्लस आ या, ई प्लस उ यू है ना, ई प्लस उह यू, ई प्लस ए ये, ई प्लस अ य। अभि प्लस अर्थी क्या हो जाएगा? अभ्यर्थी। अति प्लस आचार अत्याचार। देवी प्लस आगमन देव्यागमन। प्रति प्लस उत्तर प्रत्युत्तर। वी प्लस उह व्यूह। प्रति प्लस एक प्रत्येक। देवी प्लस अर्पण देव्यर्पण। प्रति प्लस अक्ष प्रत्यक्ष। वी प्लस आकरण व्याकरण। सती प्लस आशा सत्याशा। ऊपरी प्लस युक्त उपर्युक्त। नी प्लस उन न्यून। अति प्लस उत्तम अत्युत्तम। अब हम लोग फिर आगे देख रहे हैं, इसी के पार्ट में आगे बढ़ते हैं। उ प्लस अ बराबर हो जाएगा व, उ प्लस आ या उह प्लस आ वा हो जाएगा। उ प्लस हर्षई बराबर वी, उ प्लस दीर्घ ई बराबर वी, उ प्लस ए क्या हो जाएगा वे। सु प्लस अल्प स्वल्प, सु प्लस अक्ष हो जाएगा स्वच्छ मिलेंगे तो, सु प्लस आगत मिलेंगे तो बनेगा स्वागत। वधु प्लस आगमन ये हो जाएगा वधवागमन। अनु प्लस इति क्या हो जाएगा अन्वीति। अनु प्लस इक्षण हो जाएगा अन्वीक्षण। अनु प्लस एसन अन्वेषण हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग अयादि संधि को। अयादि संधि में क्या है कि यदि ए आई के बाद कोई दूसरा स्वर आए तो ए का आई तथा आई का आय होता है। औ ओ औ के बाद भिन्न स्वर आए तो ओ का अव और औ का अव हो जाता है, इसे अयादि संधि कहते हैं। ए प्लस अ अय, चे प्लस अन हो जाएगा चयन, से प्लस अन हो जाएगा शयन, ने प्लस अन हो जाएगा नयन।
अब हम लोग आगे बढ़ें। आगे बढ़ने के साथ हम लोग देखते हैं ए प्लस अ हो जाएगा अय, गय प्लस अक हो जाएगा गायक, गई प्लस ईका हो जाएगा गायिका, नए प्लस अक होगा नायक, नए प्लस ईका हो जाएगा नायिका। फिर आगे हम लोग देखें, ओ प्लस अ बराबर हो जाएगा अब, भो प्लस अन हो जाएगा भवन, हो प्लस अन हो जाएगा हवन, पो प्लस अन हो जाएगा पवन, औ प्लस अ हो जाएगा आव, पौ प्लस अक हो जाएगा पावक, पौ प्लस अन हो जाएगा पावन, नौ प्लस अक हो जाएगा नावक। अब हम लोग देखते हैं व्यंजन संधि को, ठीक है। स्वर संधि हमने काफ़ी देखा, अब देखते हैं व्यंजन संधि। व्यंजन से स्वर या व्यंजन के मिलने से जो विकार पैदा होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। व्यंजन से स्वर या व्यंजन के मिलने से जो विकार पैदा होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। यदि क, च, ट, त, प के बाद किसी भी वर्ग का तीसरा चौथा वर्ण या य, र, ल, व या कोई स्वर आए तो क का ग, च का ज, ट का ढ, ड, त का द और प का ब हो जाता है। अब इसमें ना परेशान नहीं होना है, काहे कि सामान्यतया ये जो शब्द हैं इसको हम लोग हिंदी में इस्तेमाल करते रहते हैं। तो ये जो शब्द हम लोग हिंदी में इस्तेमाल करते रहते हैं इससे हम लोग ना बहुत फैमिलियर होते हैं बहुत आराम से, तो इतनी ज़्यादा सरदर्दी की ज़रूरत होती नहीं है। उदाहरण से देखते हैं, जैसे दिक प्लस अंबर दिगंबर, वाक प्लस जाल वाग्य जाल, दिक प्लस गज दिग्गज, ये सब शब्द हम लोग सब अच्छे से जानते हैं। तो हम बिना नियम को जाने ही इन सब शब्दों को जानते हैं, थोड़ा नियम जान लेना जरूरी होता है। अच प्लस अंत क्या हो जाता है? अजंत। सट प्लस दर्शन सड़ दर्शन, सट प्लस आनन षडानन, जगत प्लस ईश जगदीश, भगवत प्लस गीता भगवत गीता, सत प्लस गति सदगति, अप प्लस ज क्या हो जाएगा? अब्ज। अब हम लोग आगे देखते हैं तो संबंधी विशेष नियम। तो प्लस च क्या हो जाएगा? च। उत प्लस चारण उच्चारण, सत प्लस चित सच्चित, सत प्लस चरित्र क्या हो जाएगा? सच्चरित्र। त प्लस छ क्या हो जाएगा? छ। तत् प्लस छाया तच्छाया, जगत प्लस छाया क्या हो जाएगा? जगत छाया। सत प्लस छात्र सच्छात्र। तो प्लस ज क्या हो जाएगा? ज। उत प्लस ज्वल उज्ज्वल, सत प्लस जन सज्जन, जगत प्लस जननी जगत जननी। तो तो हलंत प्लस ट क्या हो जाएगा? ट। तत् प्लस टीका तट टीका, वृहत प्लस टीका क्या हो जाएगा? वृहत टीका। तो उम्मीद है कि हिंदी पढ़ने में खूब मन लग रहा होगा, ठीक है। है ही हिंदी एकदम प्यारी सी भाषा, कई चीज़ें तो हम लोग बिना जाने ही बहुत समय से यूज़ कर रहे हैं। जैसे त हलंत प्लस ड क्या हो जाएगा? ड। उत प्लस डयन क्या हो जाएगा? उड्डयन। त हलंत प्लस ल ल। उत प्लस लास क्या हो जाएगा? उल्लास। उत प्लस लेख हो जाएगा उल्लेख। तत् प्लस लीन क्या हो जाएगा? तल्लीन। त प्लस स बराबर क्या हो जाएगा? अच्छा। उत प्लस श्वास उच्छ्वास। तत् प्लस शिव तच्छिव। तत् त प्लस ह और क्या हो जाएगा? ध। उत प्लस आहार उद्धार। उत प्लस हरण क्या हो जाएगा? उद्धरण। पत प्लस हति क्या हो जाएगा? पद्धति। हम लोग आगे देखें हम लोग इन सब चीज़ों को। यदि क, च, ट सब हलंत है, त, प के बाद किसी वर्ग का पांचवा वर्ण को हो तो क हलंत, च हलंत, ट हलंत, त हलंत, प हलंत पांचवें वर्ण में बदल जाते हैं। क का पांचवा वर्ण ड़, च का य, ट का न, त का न और प का म हो जाता है। जैसे वाक प्लस वय क्या हो जाएगा? वांगमय। षट प्लस मुख सन्मुख। जगत प्लस नाथ जगन्नाथ। उत प्लस नति क्या हो जाएगा? उन्नति। यदि म के बाद क से लेकर म तक कोई भी व्यंजन आता है तो म का अनुस्वार या पहले वाले वर्ण का पांचवा वर्ण हो जाता है। जैसे सम प्लस कल्प संकल्प, सम प्लस जय संजय, सम प्लस गति संगति। यदि म के बाद य र ल व स तलाबे स मूर्धन्य स दंत स ह आते हैं तो म का अनुस्वार हो जाता है। जैसे सम प्लस वाद संवाद, सम प्लस सार क्या हो जाएगा? संसार। सम प्लस योग हो जाएगा संयोग। सम प्लस रक्षक क्या हो जाएगा? संरक्षक। सम प्लस हार हो जाएगा संहार। यदि री र स के बाद न हो और उसके बीच में कोई स्वर कवर्ग पवर्ग य र ल व न हो तो न और न का न, न का और न का हो जाता है। परि प्लस नाम परिणाम, प्र प्लस नाम प्रणाम, राम प्लस अयन रामायण। यदि स से पहले अ आ को छोड़कर कोई दूसरा स्वर हो तो म स का स हो जाता है। जैसे वी प्लस सम विषम, सु प्लस समा सुषमा। विशेष नियम, यदि ह्रस्व स्वर अ ई उ के बाद छ हो तो उसमें च जुड़ जाता है। जैसे वी प्लस छेद विच्छेद, स प्लस छंद स्वच्छंद, अनु प्लस छेद अनुच्छेद। अब देखते हैं विशेष नियम, यदि र से पहले र हो, हो और र से पहले ह्रस्व स्वर हो तो ह्रस्व का दीर्घ हो जाता है तथा र का लोप हो जाता है। जैसे निर प्लस रोग निरोग, निर प्लस रस नीरस।
विसर्ग संधि। विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन के मिलने से जो विकार परिवर्तन होता है, वह विसर्ग संधि कहलाता है। यदि विसर्ग से पहले अ हो तथा विसर्ग के बाद किसी भी वर्ण का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण हो या र, य, र, ल, व, ह हो तो विसर्ग को का ओ हो जाता है। जैसे मनः प्लस ज मनोज, पय प्लस धर पयोधर, मन प्लस हर मनोहर, यशः प्लस दा यशोदा। यदि विसर्ग के पहले अ आ को छोड़कर दूसरा स्वर हो तथा विसर्ग के बाद कोई स्वर किसी भी वर्ग का एक मिनट, किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या य, र, ल, व, ह हो तो विसर्ग र हो जाता है। जैसे नी प्लस धन निर्धन, दुह प्लस आत्मा दुरात्मा। यदि विसर्ग के बाद च छ हो तो विसर्ग का स हो जाता है। यदि ट ठ हो तो स हो जाता है। यदि त थ हो तो विसर्ग का स हो जाता है। जैसे नी प्लस छल निश्चल, निह प्लस चय निश्चय, धनु प्लस टंकार धनुष टंकार, निह प्लस तार निस्तार। यदि विसर्ग से पहले ई, दीर्घ ई, उ, उह हो तो विसर्ग के बाद क, ख, ग, प, फ हो तो विसर्ग का स हो जाता है। जैसे नी प्लस फल निष्फल, दुह प्लस कर दुष्कर, निह प्लस कपट निष्कपट, निह प्लस पाप निष्पाप। यदि नी और दु के विसर्ग के बाद स, तलाबे स, मूर्धन्य स, दंत स हो तो विसर्ग का स हलंत स हलंत स हलंत हो जाता है। जैसे दु प्लस शासन दुस्शासन, नि प्लस संदेह निसंदेह। यदि विसर्ग से पहले अ हो तो विसर्ग के बाद क, ख, प, घ हो तो विसर्ग ज्यों का त्यों रहता है। जैसे प्रातः प्लस काल प्रातः काल। यदि विसर्ग के बाद अ को छोड़कर कोई दूसरा स्वर्ग हो तो विसर्ग का लोप हो जाता है। जैसे ततः प्लस एव तत् एव, अतः प्लस एव अतएव। तो ये हमारा जो था अभी जो क्लास थी ये संधि के बारे में एकदम बेसिक क्लास थी। तो संधि इतने बेसिक में सभी काम हो जाते हैं, सारा काम हो जाता है। बाकी मैं छात्रों को हमेशा बोलता हूँ कि भाई छात्र महोदय खाली क्यों बैठे हो, पेपर पढ़ो डेली का। डेली का हिंदी न्यूज़पेपर जो है वो जो भी छात्र पढ़ेंगे तो उनकी हिंदी की वर्तनी और बाकी सब चीज़ें खूब शानदार हो जाएगी, तो उनको दिक्कत ही नहीं आएगा कभी भी इन सब चीज़ों में।
तो उनको रेगुलर है ना पेपर सेपर पढ़ते रहना चाहिए ताकि कभी भी कोई समस्या न आए। संधि हो, समास हो, ये सब है तो ये सब कुछ सीमित एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं और हमेशा जो है इनका अप्लीकेशन पूछा जाता है। तो हमें अप्लीकेशन जानना ज़्यादा ज़रूरी है। और अप्लीकेशन हमें कैसे आएगा? जब हम ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ेंगे। तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि बच्चों मोबाइल में शॉर्ट वीडियोज़ मत देखो, ये बर्बाद कर देगा। टीवी के चक्करों में मत पड़ो। क्या करना है तुम्हें? तुम्हें क्या करना है? पढ़ना है। क्या पढ़ना है? न्यूज़पेपर, मैगजीन्स, अपनी किताबें, उसको बार बार पढ़ो। तो चलो, मजबूरी है जो मैं ये क्लासेस को ऑनलाइन दे रहा हूँ, क्योंकि कई बार बच्चे क्लास में गर्मी के कारण, बरसात के कारण और बहुत ठंड के कारण भी नहीं आ पाते हैं, तो ये रह जाएगा हमेशा के लिए। और देखो साथ में साथ क्या है कि किसी को समस्या अगर कोई होती है ना, तो मेरे से निजी रूप से कभी भी मिल सकता है। ऐसा नहीं है कि हाँ ठीक है सिर्फ क्लास दे दिया और हो गया बात ख़त्म, ऐसा नहीं है। जितनी बार हो सकता है उतनी बार पूछो, जो भी सवाल मन में आता है वो पूछो मेरे से, मैं बिल्कुल नाराज़ नहीं होता। मुझे अच्छा लगता है बच्चों के सवालों का जवाब देना, तो यही काम ही है मेरा, तो इसमें परेशान क्या होना। तो कभी भी मिल सकते हो, बातें करो। फ़ोन उनका मैं इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करता, तो फ़ोन उन पे तो क्या है, लेकिन मिलने का हमेशा सबको छूट है। तो चलो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। धन्यवाद।